जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से DN TechGeeks चैनल में। तो आज हम आपके लिए एक और नई वीडियो लेके आ गए हैं। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है how to install Windows 11 from bootable pen drive. तो अब देखते हैं हम bootable पेन drive से Windows 11 को हम कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। लैपटॉप की पावर मैंने ऑन कर ली है। इसके लिए बूट मेन्यू पे जाना पड़ेगा। डेल का जो बूट मेन्यू में जाने का ऑप्शन है एफ ट्वेल्व, हर किसी ब्रांड का अलग होता है। इस पे जाने के लिए हमें एफ ट्वेल्व प्रेस करना पड़ेगा। यहाँ पे यू एफ आई है, यू एफ आई पे आपको bootable जो पेन drive है या bootable drive जो हमने सेलेक्ट, जो हमने bootable बनाई है उसको सिलेक्ट कर लेना है। देखिए मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, ये हमारी Windows 11 bootable जो हमने बनाई थी वो रेडी हो गई है। थोड़ा सा यहाँ पे पेशेंस बना करके थोड़ा सा टाइम लेगा। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो bootable पेन drive जो ISO हमने डाउनलोड करी है वो माइक्रोसॉफ्ट की साइट से डाउनलोड करी है। माइक्रोसॉफ्ट की साइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगा, वहाँ से आप ISO डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए, देखिए दोस्तों, विंडोज़ सेटअप मेनू खुल के आ गया है। इसमें आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। लैंग्वेज आप इंग्लिश सेलेक्ट कर सकते हैं। इस पर जाने के लिए आपको नेक्स्ट पे टैब करना पड़ेगा। मेरे को जैसे default language English United State ही रखनी है। उसके बाद भी ये भी डिफ़ॉल्ट रखना है, कीबोर्ड इनपुट भी डिफ़ॉल्ट रखना है। तो उसके बाद मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। ये देखिए दोस्तों, इसने इंस्टॉलेशन के लिए पूछा है, आप इंस्टॉलेशन पे क्लिक कर दीजिए। अब ये सेटअप मेन्यू स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग सकता है दोस्तों। देखिए दोस्तों, इस पे जो एग्रीमेंट है माइक्रोसॉफ्ट का, अगर आप इसको पढ़ना चाहते हैं, वैसे इसको कोई नहीं पढ़ता, अगर पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। एक्सेप्ट पे क्लिक करके टैब बटन से आप नेक्स्ट पे जा सकते हैं। यहाँ पे आपको कस्टम ऑप्शन पूछ रहा है। कस्टम ऑप्शन पे जाने के लिए आपको क्लिक करना है कस्टम पे, या अपग्रेड करनी है आपको विंडो तो अपग्रेड पे करना है। हमें कस्टम ऑप्शन पे जाना है।
ये देखिए मैं कस्टम ऑप्शन पे आ गया हूँ। और जो मेरे को अपना, मेरे को अपनी C drive, only C drive format करनी, तो आपको ये दिखाई देगा ज़ीरो drive जो भी होगी वो आपकी सी drive होगी। तो इस वाली drive को मुझे फॉर्मेट करना है पहले, क्योंकि इसमें ऑलरेडी एक विंडो इंस्टॉल थी। टैप करके आप नीचे आ सकते हैं, माउस, माउस का यूज़ भी कर सकते हैं। मैं कीबोर्ड का यूज़ कर रहा हूँ। फॉर्मेट पे आपको क्लिक कर देना है। ये आपसे पूछ रहा है फॉर्मेट करने के लिए, इसको ओके कर देना है। देखो, देख, देखिए दोस्तों, ये जो आपका पार्टीशन था, ज़ीरो पार्टीशन, ये आपका फॉर्मेट हो चुका है। इसमें आप देख सकते हैं टोटल साइज़ भी वही हो गया है और आपका फ्री स्पेस भी वही हो गया। तो इसके नेक्स्ट करने के लिए हम इसको इसी पे कंटिन्यू करेंगे, इसी drive पे टैब से आके नेक्स्ट पे क्लिक कर। देखिए दोस्तों, ये आपकी जो भी विंडोज़ की फ़ाइल हमने bootable पेन drive में वो कॉपी करेगा। कुछ स्टा-, कुछ स्टेप्स हैं ये फॉलो करने के लिए, ये कर रहा है कॉपी विंडोज़ फाइल। अब देखिए getting file ready to install, जो इंस्टॉलेशन के लिए फ़ाइल हमें चाहिए होगी उसको रेडी कर रहा है, ये अपने पास कॉपी कर रहा है। इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है क्योंकि ये ज़ीरो परसेंट, मतलब ज़ीरो परसेंट से लेकर हंड्रेड परसेंट में थोड़ा सा टाइम ले सकता है। देखिए दोस्तों नाइन्टी सेवन परसेंट ही हो गया है, अब ये कंप्लीट होने वाला है बस। विंडोज़ डालने के लिए थोड़ा सा टाइम लगता है। Installing feature, installing update, updates भी इंस्टॉल हो गए हैं। अब ये अपने फिनिश, फिनिश अप प्रोसेस पे है। देखिए इसने सारे प्रोसेस कंप्लीट कर दिए। टेन सेकेंड आपको वेट करना है तो कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको रीस्टार्ट कर सकते हैं। अब हमें bootable पेन drive को रिमूव कर लेना है। bootable पेन drive को रिमूव कर लेना है। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम ले सकता है क्योंकि ये अपनी जो सेटिंग्स है उसको फिनिश अप कर रहा है। कोई भी एक विंडोज़ हो, विंडोज़ को इंस्टॉल करने के लिए एवरेज टाइम जो लगता है थर्टी टू फोर्टी मिनट्स लगता है। उसके आगे जो आपको सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करनी है वो एक्स्ट्रा। विंडोज़ इंस्टॉल, Windows 11 को इंस्टॉल करने के लिए दो ही तरीके हैं, या तो आप उसको जैसे आपका पीसी आपने सिंगल लाइसेंस होम या प्रो के साथ कोई भी ले रहा है तो माइक्रोसॉफ्ट के साथ अपडेट दे रहा है आपको, उसको जैसे क्लिक करोगे तो वो अपग्रेड होने लग जाएगा। अपग्रेड वाली वीडियो भी मैं आपको आगे बताऊंगा, उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि how to upgrade Windows 11 10 to 11। सारी सर्विसेज और गेटिंग रेडी अप टू सिस्टम करने के बाद उसने एक बार अपना रिबूट करा है। अब आगे का प्रोसेस चालू होगा। यहाँ पे आप कंट्री सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी कंट्री आपको सिलेक्ट करनी है। जैसे हमें इंडिया करनी है तो हम इंडिया पे हम उसको स्क्रॉल डाउन करेंगे।
ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे इंडिया, यस। ये आपसे कीबोर्ड का मेथड सेलेक्ट करने के लिए बोला, जो भी आपको कीबोर्ड का मेथड आपको सेलेक्ट करना है। मेरे को जैसे इंग्लिश इंडिया करना है तो मैं इंग्लिश इंडिया पे यस कर दूँगा। कोई आपको एक्स्ट्रा लेआउट ऐड करना है, कोई और कंट्री का कीबोर्ड ऐड करना है तो आप कर सकते हैं। अभी मेरे को करना नहीं तो मैं इसको स्किप करूँगा। वाईफाई पूछ रहा है, अभी मैं इसको इंटरनेट पे नहीं डाल रहा, I don't have internet. Limited connectivity पे मैं जाऊँगा अभी इसके साथ। यहाँ पे आपको नाम देना है, जो भी आपको नाम अपने पीसी का नाम देना है, जैसे मैं कुछ भी कर सकता हूँ, DN TechGeeks, next कर दीजिए। पासवर्ड सेलेक्ट करना है तो पासवर्ड के मैं ब्लैंक पासवर्ड के साथ आगे जाऊँगा। आप यहाँ पे कुछ भी पासवर्ड रख सकते हैं। ये सारी सेटिंग है, आप इसके अकॉर्डिंग चल सकते हैं। मतलब ये आपसे एग्रीमेंट पूछ रहा है तो सारी जो भी आपको इसमें टिक करना है आप टिक कर सकते हैं। यस करना है यस कर दीजिए, नो करना है नो कर दीजिए, एडवर्ड मैं भी इसको एक्सेप्ट करता हूँ। बस जस्ट अपना फिनिशअप प्रोसेस पे है, getting things ready for you. और ये आपसे बोल रहा है यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग सकता है, तो पीसी को टर्न ऑफ नहीं करना है आपको, इसी स्क्रीन पर बने रहना है। इस प्रोसेस को पूरा होने के लिए थोड़ा सा टाइम लग सकता है। अगर आपके पीसी की जो, अगर लैपटॉप की बैटरी लो है तो आप यहाँ पे पावर प्लग इंसर्ट कर सकते हैं।
ये देखिए दोस्तों, Windows 11 install हो गया है। कुछ इस तरीके का लुक आता है ये, जो कि Windows Windows 10 से पूरी तरह डिफरेंट है। ये देख सकते हैं आप, विंडोज़ Windows 11 install हो चुका है हमारे पीसी में। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके से सेटिंग होती है। ये देखिए यहाँ पे दिखा रहा है आपको पीसी का मॉडल नंबर, आपको ये दिखा रहा है सारी चीज़ें, ये सारे इसके फीचर्स हैं। होप सो ये वीडियो आपको पसंद आई हो। तो आगे भी हमारे साथ ऐसे बने रहिए और हमारी वीडियोस को देखते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए। हम आपके लिए नया और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट लाते रहेंगे। आपको किसी भी रिक्वायरमेंट, किसी भी चीज़ के ऊपर कोई भी वीडियो चाहिए हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching my video and thanks for the support. Thank you दोस्तों।